हेलो फ्रेंड्स, झारखंड के इतिहास में क्षेत्रीय राजवंशों का स्थान काफ़ी महत्वपूर्ण है और झारखंड का राजनीतिक इतिहास क्षेत्रीय राजवंशों के स्थापना के साथ साथ शासकों के साथ साथ आगे चलता रहा। और झारखंड में जो है सबसे पहले राज्य निर्माण का कार्य मुंडाओं ने किया। तो दोस्तों, झारखंड में सबसे पहले राज्य निर्माण का कार्य मुंडाओं ने किया है और यहाँ के जितने भी क्षेत्रीय राजवंश हुए इनका भी स्थान यहाँ का जो है राजनीतिक इतिहास रहा उसको साथ साथ चलता रहा यहाँ पर। तो अभी हम लोग यहाँ पर बात करेंगे रामगढ़ राज्य के बारे में, जो कि झारखंड राज्य के निर्माण से संबंधित है या झारखंड राज्य में जो भी क्षेत्र राजवंश था उन्हीं से यह रिलेटेड है। तो रामगढ़ राज्य के बारे में पूरी जानकारी को देखते हैं, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, जो चैनल में नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस, अपडेट सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर। तो अभी झारखंड में हम बात करते हैं रामगढ़ राज्य की स्थापना के बारे में। तो बाघदेव सिंह के द्वारा तेरह सौ अड़सठ ईस्वी के लगभग में रामगढ़ राज्य की स्थापना किया गया था। तो यहाँ पर रामगढ़ राज्य के संस्थापक रहे बाघदेव सिंह, जिन्होंने तेरह सौ अड़सठ यानी कि थर्टीन सिक्सटी एट ईस्वी के लगभग में रामगढ़ राज्य की स्थापना की थी। बाघदेव सिंह अपने बड़े भाई के साथ नागवंशी राजा की सेवा में आए थे। बाद में ये दोनों भाई बड़का गांव आए और वहां के स्थानीय शासक को हरा करके बड़का गांव के कर्णपुरा क्षेत्र को अपने अधिकार में कर लिया। तो ये जो है संस्थापक बाघदेव सिंह, इन्होंने अपने बड़े भाई के साथ में नागवंशी राजा के सेवा में आए थे और बाद में इन्होंने नागवंशी शासक जो राजा थे, जो शासक थे, उसके वहाँ से ये दोनों बड़का गांव आए और वहाँ का जो स्थानीय शासक था यानी कि बड़का गांव का जो स्थानीय शासक था उनको हराया। और बड़का गांव के ही एक क्षेत्र का नाम है कर्णपुरा, तो यहीं पर इन्होंने इस क्षेत्र को अपने अधिकार में कर लिया। बाघदेव सिंह ने 21 परगनों पर कब्जा कर लिया और अपने राज्य की राजधानी सिसिया उर्दा को बनाया। तो दोस्तों, ये जो संस्थापक रहे रामगढ़ राज्य के बाघदेव सिंह, इन्होंने 21 परगनों पर कब्जा कर लिया और अपने राज्य की राजधानी इन्होंने बनाया सिसिया उर्दा को। तो ये जो है सिसिया उर्दा, ये इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। साथ ही साथ जो संस्थापक है रामगढ़ राज्य के बाघदेव सिंह, इनको भी याद रखना है। बाद में हेमंत सिंह ने सिसिया उर्दा के स्थान पर बादम को रामगढ़ राज्य की नई राजधानी बनाया। तो यहाँ पे बाघदेव सिंह के बाद में जो राजा बने रामगढ़ राज्य के हेमंत सिंह, तो इन्होंने सिसिया उर्दा के स्थान पर बादम को रामगढ़ राज्य की नई राजधानी बनाया। पहला जो था वो सिसिया उर्दा और दूसरा में जो हेमंत सिंह के द्वारा बनाया गया हुआ था बादम। हेमंत सिंह के बाद राजा दलेल सिंह 1670 ईस्वी में रामगढ़ को नई राजधानी बनाकर शासन किया। अब हेमंत सिंह के बाद में राजा दलेल सिंह आए और इन्होंने 1670 यानी कि 1670 ईस्वी में रामगढ़ को नई राजधानी बना करके रामगढ़ राज्य में शासन किए।
तेज सिंह ने राजधानी को रामगढ़ से इचाक सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में ले गया और वहीं से शासन किया। बाद में यानी कि दलेल सिंह के बाद में तेज सिंह आए, जो सिंहदेव के वंशज थे। इन्होंने जो है रामगढ़ जो राजधानी थी उसको चेंज कर दिया और इचाक में नई राजधानी को स्थापित किया और वहीं से इन्होंने शासन किया। तो इचाक अब नई राजधानी बन गया था जो तेज सिंह के द्वारा स्थापित किया गया था। अठारह सौ अस्सी, एटीन एट्टी में रामगढ़ राज्य का शासन ब्रह्मदेव नारायण के पास चला गया और इन्होंने पद्मा को राज्य की राजधानी बनाया। अब तेज सिंह के बाद में ब्रह्मदेव नारायण के पास में रामगढ़ राज्य का शासन अठारह सौ अस्सी में चला गया और इन्होंने जो है पद्मा को राज्य की राजधानी बनाया। अब यहाँ पर नई राजधानी बन गया पद्मा, तो ये भी आपको याद रखना है। आज भी रामगढ़ राज्य के कुछ अवशेष और राजमहल और अन्य चीज़ें पद्मा में विद्यमान है। तो रामगढ़ राज्य से रिलेटेड अभी भी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो अवशेष बचे हैं वो अभी भी पद्मा में ही विद्यमान है, जो कि ये जो पद्मा है वो ब्रह्मदेव नारायण के द्वारा बसाया गया था, राजधानी बनाया गया था। 1937 ईस्वी में कामाख्या नारायण सिंह रामगढ़ राज्य के नए शासक बने और यहीं पर से इन्होंने शासन किया। तो यहाँ पर ब्रह्मदेव नारायण के बाद में नए जो राजा बने, जो शासक बने 1937 में, उन्नीस सौ सैंतीस में कामाख्या नारायण सिंह, तो इन्होंने पद्मा से ही शासन किया, यानी कि सबसे नया जो राजधानी बना वह पद्मा ही रहा। लास्ट का जो है राज, राजधानी जो रहा वो पद्मा रहा। 1955 में रामगढ़ राज्य का अस्तित्व को समाप्त कर दिया गया। तो 1955 में स्वतंत्रता के बाद रामगढ़ राज्य का जो अस्तित्व था उसको समाप्त कर दिया गया। तो यहाँ पर जो है रामगढ़ राज्य में इतने जो राजा बने उनकी जो राजधानी क्या थी इसको भी देख लेते हैं। तो बागदेव सिंह की राजधानी थी सिसिया उर्दा, जो कि पहला राजधानी था रामगढ़ राज्य का, और संस्थापक जो थे वो बागदेव सिंह थे। दूसरे राजा रहे हेमंत सिंह, जिनकी राजधानी रही बादम। दलेल सिंह तीसरे राजा और इसकी राजधानी रामगढ़। चौथे राजा तेज सिंह, जिनकी राजधानी रही इचाक, और ब्रह्मदेव नारायण सिंह प्लस कामाख्या नारायण सिंह, इन दोनों की राजधानी रही पद्मा, जो कि लास्ट यानी कि अंतिम राजधानी रही। तो ये पहला और अंतिम जो है उन नामों को याद रखना है, राजा को भी और साथ ही साथ राजधानी को भी। दोस्तों अगर आप लोग नागवंशी राजा और उनकी राजधानियों के क्रम को जानते हैं या तो फिर उसको जानना चाहते हैं तो वो ट्रिक के साथ में बताया गया है, जो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर के नागवंशी राजा और उनकी राजधानियों के क्रम को अच्छे तरीके से देख सकते हैं और ट्रिक से बताया गया है। तो यही कुछ थी जानकारी रामगढ़ राज्य की स्थापना के बारे में, रामगढ़ राज्य के बारे में। तो यहाँ पे जितने भी राजाएँ थी और उनकी राजधानी थी वो आपको याद रखना है। Thank you दोस्तों।